आज सुनिए शिवानी जी का लिखा उपन्यास चौदह फेरे का भाग पाँच। अनजाने मार्ग की दुरूह ज्यामिति की एक रेखा भी जानी पहचानी नहीं थी। वो निश्चय ही भूल में किसी दूसरी ही पगडंडी को फांद गई थी। अब क्या करे? क्या लौट आए? पर लौटेगी कहाँ? लौटने के लिए भी तो कई अपरिचित पगडंडियाँ जहरीली नागिन सी टेढ़ी मेढ़ी कुंडली मारे उसे डसने को बढ़ती आ रही थीं। शत योजन विस्तीर्ण उस गहन वन का अंधकार बढ़ता जा रहा था। पहाड़ी हवा न जाने किस सुदूर एवलेंस पर अपनी छुरी की धार तेज कर उसकी हड्डियां रेत रही थीं। सहसा किसी की पद ध्वनि से भीगी पत्तियां भी चरमरा उठी। कहीं कहीं से झींगुर की ध्वनि आ रही थी शायद, किंतु किसी का कंठ स्वर ही था। बच्चा परमानंद, एक भी गोली तूने साग में धर दी होती तो शिकार न छिटकता। वैसे तो साली दूसरी छोकरी ही तमंचा थी। यहीं से एक पहाड़ी छोकरी को ले जाकर मैंने हैदराबाद में सात हजार में बेचा था। धीरे धीरे बाबा, दीवारों के भी कान होते हैं। धूर्त शिष्य का कंठस्वर एकदम ही करीब आ गया था। एक कटीली हिंसालू की झाड़ी के पीछे डुबकी मार के अहिल्या तिरछी हो गई। उसका धाड़ फाड़ धड़कता कलेजा मुंह को आ रहा था। ठंड और भय से कांपती देह चेतना खो रही थी। अबे जाबे मुर्गी के, यहाँ कहाँ दीवारें धरी हैं? पर बच्चा, आज उन दो दो परियों ने हमारी तबीयत बिगाड़ दी, एक भी मिल जाती। और फिर बाबा की अवाच्य भद्दी कल्पना जंगली हिरनी सी कुनाचे लेती मुखर हो उठी। अहिल्या के दोनों गाल अंगारे से दहकते फटे पड़ रहे थे। हा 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 हो हो हो। गुरु शिष्य का अश्लील वार्तालाप उनके भयानक अट्टहास से भी अधिक भयावना था। कांटों से भरी झाड़ी की कटीली पकड़ से अहिल्या की दोनों हथेलियां लहूलुहान हो गई थीं। भय उसकी पकड़ को धीमे किए दे रहा था। प्राण प्रण से वो उस झाड़ी को पकड़े जा रही थी, किंतु गुरु शिष्य के बढ़ते कदमों के साथ साथ उसका हाथ फिसलता जा रहा था। लगता था अब गिरी, अब गिरी, जरा सी चूकी तो धड़धड़ाती उन्हीं के कदमों पर जा गिरेगी। विपत्ति के क्षण में मनुष्य विधाता के अस्तित्व को कैसे स्वयं ही जान लेता है। भूख लगने पर नवजात शिशु क्या जन्मदायिनी के स्तन को स्वयं ही नहीं ढूंढ लेता? वन के अंधकार और हृदय के भय को चीरकर आश्रम की वैष्णवियों का संवेद कंठस्वर उसके कानों में स्वयं ही गूंजने लगा। श्री रामचंद्राय नमः, रामभद्राय नमः, सीतारामाय नमः। वो क्षण भर को भूल गई कि दो दो पाखंडी विकराल महादानव से बाबा उसी की ओर बढ़े आ रहे हैं। उसके सामने तो लकड़ी के बने चौखटे कर टिकाई बड़ी सी रामायण धरी थी और नम्रमुखी वैष्णवियों के साथ वो भी अमृत स्वरूपी जाप में डूब गई थी। श्री रामचंद्राय नमः, रामभद्राय नमः, सीतारामाय नमः। कदम बढ़ते बढ़ते आए और उसकी हरी साड़ी के छिटके आंचल को भी वन की हरितिमा के धोखे में दबाते कुचलते आगे बढ़ते बढ़ते शून्य में विलीन हो गए।
पसीने से तर अहिल्या की चेतना जागृत हुई। भय से उसे अपनी पीड़ा का भी ध्यान नहीं रहा था। अब दोनों हथेलियों में कटीले हिंसालू के असंख्य कांटे शूल से चुभने लगे। उसने एक उभरी चट्टान का सहारा लिया और नीचे झांका तो सिर चकरा गया। भयानक खाई को क्या वो पहले नहीं देख सकी थी? और क्या देखा होता तो ऐसे निर्भय निस्संशय होकर लटक सकती थी? पहाड़ी बकरियों जैसे चट्टानों की तीखी धार पर अपने देह को साध कर खड़ी हो जाती हैं, वैसे ही वो कांपती खड़ी थी। एक बार उसने बड़े साहस से फिर नीचे झाँक कर देखा। खाई के नीचे किसी गाय या भैंस का कंकाल पड़ा था। उसी की भांति जंगल में भटक गई गाय ने उसी चट्टान से फिसल कर जान गंवाई होगी। ओफ! वो सिर से पैर तक सिहर उठी। जरा भी पाँव चूका होता तो उसकी हड्डियाँ भी नीचे बिखरी होती। वो धीरे धीरे नीचे उतरी। सामने की कामेत और नंदा देवी की चोटियों से बादल हट गए थे। आकाश धुलकर उजला नीला छिटक आया था। संध्या की धूमिल छाया चारों ओर अपनी कूची फेर रही थी। अहिल्या को सोच नहीं पा रही थी। आगे जाने का प्रश्न ही नहीं उठता था। किसी भी मोड़ पर उन विकराल दानवों से उसकी मुठभेड़ की संभावना हो सकती थी। तो क्या पीछे उन्हीं पगडंडियों से लौट चले? पत्तों की चरमर फिर हुई। अहिल्या भय के उस अंतिम अवस्था को पहुँच गई थी, जब आँखों की पुतलियाँ फैल जाती हैं, मानव हृदय अपनी धड़कन रोककर भाग्य के किसी भी प्रहार के लिए अपने को प्रस्तुत कर देता है। ना वो हिलडुल रही थी, ना पहले की तरह इधर उधर छिपने के लिए किसी चट्टान के संधान का उपक्रम ही कर रही थी। पत्तियों की चरमराहट बढ़ती आई। वन की अभेद्य स्थिरता को भेद कर राजू खड़ा था। पानी की बूंदों ने उसके सदा बने सवरे बालों को दराबी की तरह चपटा कर दिया था। कंधे से झूलता बैग भी पानी से भीग कर चू रहा था। हाथ में किसी पेड़ की बनाई टहनी की छड़ी थी, जिससे लंबी लंबी घास हटाता वो एकदम ही अहिल्या से सटकर खड़ा हो गया। मेरा ख्याल ठीक ही था। मैं जानता था कि आप पगडंडियों के चौराहे पर ही उलझ गई होंगी। बसंती और धरणीधर को जाते मैंने बहुत पहले देख लिया था। मैं एक चट्टान पर बैठा था, उन्हें कई आवाज़ें दी, पर उन्होंने सुना ही नहीं। जब आपको उनके साथ नहीं देखा तो बड़ी देर तक रुका रहा, फिर समझ गया कि आप अवश्य ही कहीं भटक गई हैं। बाप रे बाप, क्या चोट लग गई है हाथ में? अहिल्या की दोनों हथेलियों के अंजलिगत रक्त को देखकर राजू निकट आकर झुककर देखने लगा। रक्त से सनी दोनों हथेलियों से ही मुँह ढांप कर अहिल्या सिसकने लगी। अभी तक अविचलित साहस से वो अपने को किसी लौह अंकुश से साधे थी। राजू को देखते ही वो अपने को रोक ना पाई। आज तक वो इस युवक की एक एक बात के लिए तरस कर रह गई थी। कल वो चला जाएगा और आज वो इतने स्नेह से उसकी कुशल पूछ बैठेगा, वो भी ऐसे विकट क्षण में जब उसका चित्त जीवन के जन्म मरण की पेंगे लेकर दौर्बल्य से अभी भी कांप रहा था। वो क्या जानती थी?
कुछ पीछे खिसक कर राजू चुप खड़ा रह गया। ऐसे क्षणों में क्या किया जाता है वो विवेकहीन युवक एकदम ही नहीं जानता था। आंसुओं से वो बहुत डरता था। वो रोने क्यों लगी? क्या उसने कुछ गलत बात कह दी? अहिल्या थोड़ी देर तक सिसकती रही, फिर स्वयं ही तटस्थ होकर उसने आंखें पोंछ ली। देखिए, अंधेरा बढ़ता जा रहा है, अभी हम लोग नहीं चलेंगे तो शायद मैं भी आपको मार्ग नहीं दिखा पाऊंगा। चलेंगी क्या? अहिल्या की झुंझलाहट बढ़ती ही जा रही थी। क्या यह आदमी पत्थर का बना है? सिवाय रूखी सूखी बातों के क्या इसके पास कुछ भी नहीं है? वो उठ गई। राजू फिर अपनी छड़ी से लंबी घास हटाता उसी मार्ग से आगे जाने लगा जिससे कुछ देर पहले दोनों धूर्त साधु उतर गए थे। नहीं, मैं इस रास्ते से नहीं जाऊंगी। अहिल्या का स्वर दृढ़ था और वो सचमुच ही खड़ी हो गई, एक डग भी नहीं पड़ी। वाह, क्यों? रास्ता तो बस एक यही है। राजू ने आश्चर्य से उसकी ओर देखा। पेड़ों की घनी पंक्ति पीछे छूट गई थी। एक लंबे चीड़ के वृक्ष की छितरी पत्तियों को चीरकर मुट्ठी भर उजाला अहिल्या के क्लांत चेहरे पर उतर आया था। राजू की अवज्ञापूर्ण दृष्टि ने गिरगिट का सा रंग बदल लिया था। अहिल्या के सूखे अधरों से झांकती दाड़िम दंत पंक्ति के जादू से पत्थर भी पिघल जाता, वो तो मनुष्य ही था। अहिल्या पहले कुछ देर तक असमंजस में खड़ी रही, फिर उसने उन दोनों पाखंडी गुरु चेले की बात बता ही दी। उनका उल्लेख करते समय उसे अनायास ही उनकी अश्लील वार्तालाप का स्मरण हो आया। कभी उसका चेहरा उसी लज्जा से लाल पड़ता जाता था और कभी उसी भय से सफ़ेद। कली सी खिलती मुरझाती अहिल्या कहीं कहीं पर गुरु बाबा की अश्लील भाषा को भी काटना छाटना तक भूल जाती थी। बदमाश उचक्का कह रहा था कि मुझे लेकर जाकर कहीं बेचने पर वो मालामाल हो जाता। क्रोध से वो सचमुच ही कांप रही थी। उसकी बात सुनकर कभी ना हंसने वाला राजू ठटाकर हंस पड़ा। तो इसमें इतना गुस्सा क्यों आ गया आपको? बात तो ठीक ही कही उसने। अहिल्या का चेहरा तमतमाया देख राजू सिटपिटा गया कि क्या कह गया वो। फौजी बिरादरी का हास प्रयास कहीं किसी सभ्य महिला के सामने दोहराया जाता है? क्षमा कीजिएगा, just a slip of tongue. आप घबराएं नहीं, पहले तो वे दोनों हमें मिलेंगे ही नहीं, और अगर मिल भी गए तो मैं निपट लूँगा। अहिल्या चुपचाप उसके पीछे चल रही थी। वो कभी उसे छोड़कर ऐसे निकल जा रहा था जैसे भूल ही गया हो कि कोई उसके पीछे भी है। क्या साथ चलने में छूत लगेगी? कुर्ती भुन्नाई अहिल्या जानबूझकर पिछड़ गई। शायद मुड़कर फिर उसे लेने आए, पर उसकी आशा व्यर्थ ही रही। अंधेरा इतना बढ़ गया था कि अहिल्या को मार्ग भी नहीं सूझ रहा था, जिस पर हथेली में चुभे कांटे पके फोड़ों से दुखने लगे थे। मार्ग में पड़े एक बड़े से पत्थर से ठोकर खाकर वो लड़खड़ाकर गिर पड़ी। ओफ! एक हल्की सी चीख दबाने का उसने कोई प्रयास नहीं किया। अरे, चोट तो नहीं लगी? राजू का सर बहुत पास था। नहीं, रूखे स्वर में उत्तर देकर वो फिर चलने को उद्यत हुई। लीजिए, आप इसे पकड़ लीजिए, ये पगडंडी बहुत ऊबड़ खाबड़ है।
बढ़ाकर हाथ की टहनी अहिल्या को थमा राजू फिर चलने लगा। टहनी का दूसरा सिरा वो स्वयं थामे था। हाथ पकड़कर ले चलने में क्या इनकी फौजी अफसरी छोटी हो जाती? मनी मन अहिल्या जली भुनी जा रही थी, पर सिवाय टहनी पकड़ने के और कोई चारा नहीं था। सूची भेद्य अंधकार को चीरते दोनों निःशब्द बढ़ते जा रहे थे। न जाने कितने पेड़, लताएं, झरने पीछे छोड़ते वे काफी दूर पहुंचे कि एक टिमटिमाटी रोशनी का आश्वासन मिला। जनार्दन पंत की चाय की दुकान आ गई। यहाँ चाय पीकर फिर तो समझिए कि पहुंच ही गए। अहिल्या निरुत्तर चलती रही। इस आदमी को रूखी बातों का ही प्रश्रय मिलना चाहिए। छोटी सी दुकान की छत बड़े बड़े पत्थरों की बनी थी। उसी पर एक गोल चिमनी इंजन का सा धुआं छोड़ रही थी। द्वार पर चीड़ के तख्ते लगाकर बूढ़ा जनार्दन शायद दुकान बंद करने जा रहा था। राजू को पहले दूर से पहचान नहीं पाया। निकट आने पर अपने पोपले मुख की महिमा को हंसी से उद्भासित कर दोनों हाथ जोड़कर बोला, वाह लालजीव, बड़ी अबेर कर दी आज, कब आए? आमा कैसी हैं? ये कौन है, बसंती लाली? नहीं पणजीव, बसंती की बहन है। हम लोग आश्रम गए थे। बसंती और धरणीधर भी थे। बसंती की शादी हो गई है ना, उसी के पति हैं धरणीधर। क्यों नहीं लला, क्यों नहीं होगी शादी भला, पर शादी ब्याह में भला इस बूढ़े दुकानदार की किसे याद आती? वो तो जब तुम दोनों छोटे थे कितनी बार इन्हीं कंधों पर चढ़ाकर नंदा देवी का डोला दिखाया है। बूढ़ा बड़े अपनत्व से बोलता जा रहा था। इसी रास्ते से तो लली गई होंगी, रास्ते में अपने कुंवर जी को हमें भी दिखा जाती तो क्या अंधेर हो जाता। वो तो तुम अपनी घरवाली के साथ आज इधर से आ पड़े, सो मेरे धन्य भाग। आओ आओ, आज तुम्हारी बहू जी के लिए अपनी लिप्टन की नई चाय का डिब्बा खोलूंगा। बूढ़े की भूल धारणा का खंडन किए बिना ही राजू दुकान के भीतर चला गया। आओ बहू जी, तुम क्यों बाहर खड़ी हो? जनार्दन बड़े उत्साह से धुएं से काली पड़ी अपनी दुकान के एकमात्र बेंच को जोर जोर से झाड़ने लगा। मैं बहू जी नहीं हूँ, अहिल्या ने झल्लाकर कहा, पर उसका झल्लाना व्यर्थ गया। बूढ़ा कान से कम ही नहीं सुनता था, एकदम वज्र बहरा था। नई नई बहू जी आज पहली बार मेरी दुकान में आई हो, साक्षात लक्ष्मी जी पधारी हैं। राम सीता को आज एक साथ बिठाकर आंखें ठंडी करूंगा। हाँ और क्या। सूखी लकड़ियों का ईंधन अपने गोल चूल्हे में धधकाकर बूढ़े ने काली केटली चढ़ा दी। अहिल्या खींचकर बेंच पर बैठ गई। छी, न जाने कैसी आफत में पड़ गई थी वो। कांटों से छिदी हथेलियां सूज गई थीं। वो उन्हें ही उजाले में फिराकर कांटे निकालने लगी। राजू अपने भीगे झोले को एक खूंटी में टांग रहा था। उसने शायद अहिल्या की सूजी हथेलियां देख लीं। इतनी खरोंचें कैसे लग गईं? अरे ये तो कांटे चुभे हैं, देखूं। उसी के पास बैठकर राजू ने उसकी दोनों हथेलियां थाम लीं। पहली बार उसका स्पर्श पाकर अहिल्या झिझकने लगी, पर वो बिना किसी झिझक के बड़े मनोयोग से एक एक कांटे को निकालता जा रहा था।
ओ हो बहू जीव, किस कांटे की झाड़ी में गिर पड़ी तुम? राम राम, ठीक से निकाल देना लला, ये साले बड़े विषैले कांटे होते हैं। बूढ़ा भी झुककर कांटे निकालने लगा। एकदम ही विवश सी हो अहिल्या सिर झुकाकर बैठ गई। कांटे निकालकर बूढ़े ने एक हरा हरा मलहम लाकर लगा दिया और दुखती हथेलियों में अनोखी ठंडक आ गई। चाय के गिलासों में चाय की सधी धार को गटपटाता जनार्दन भट्टी में लकड़ियां झोंकता जा रहा था। इतनी अबेर कहाँ जाओगे लला? एक थुलमा धरा है, पुआल का गद्दा भी पड़ा है, मियाँ बीबी यहीं सो जाओ, कल सुबह चले जाना। नहीं नहीं, हम अभी जाएंगे। उसके प्रस्ताव मात्र से ही अहिल्या सिहर कर भाग उठने को उतावली हो उठी। बैठिए भी, बकने दीजिए ना उसे, उसके कहने से ही हम यहाँ नहीं रुक जाते। धीरे धीरे भी चलेंगी तो भी हम नौ बजे तक पहुँच ही जाएंगे। टीन के बड़े कालिक के काले कनस्तर में कांच लगे थे, जिनमें न जाने कितने दिन के बासी बन और बिस्कुट धरे थे। हाथ डालकर जनार्दन दो तीन निकाल कर बोला, लो लला, ये खाओगे? नहीं जनार्दन, हाथ से इशारा कर वो चाय पीने लगा। ठंड से अहिल्या कांप रही थी। थकान और सर्दी के बीच उसे चाय का गिलास गर्म पानी की थैली किसी गर्मी दे रहा था। बार बार वो दोनों हथेलियों के बीच गर्म गिलास को घुमाती पीती जा रही थी। चाय पीकर राजू ने जेब से एक पाँच का नोट जनार्दन को थमा दिया। वो अपनी बोरी की गद्दी उठाकर मुट्ठी भर रेजगारी से चवन्नी अठन्नियां बीन रहा था कि हंसकर राजू बाहर निकल आया। रहने दो जनार्दन, रेजगारी नहीं चाहिए। आश्चर्य से जनार्दन की कीचड़ भरी आंखें बाहर निकल आईं। दो गिलास चाय के पांच रुपए? नहीं नहीं, बाप रे बाप, ऐसी ठग विद्या उम्र भर नहीं करी लला। अब जब ये हाड़ चिता में चटकने को तैयार है तब क्या गू खा लूं? राम राम, लो ये रहे चार रुपए बारह आने। नहीं जनार्दन, ये चाय का हिसाब नहीं है। बहुत पहले तुमने मेरे लिए गुलेल बनाई थी, याद है ना? तभी तुम्ही ने कहा था कि लला जब बड़े हो जाओगे तो इसके पांच रुपए दे जाना, समझे? चीख कर उसकी संदर्भ सहित व्याख्या बूढ़े के कानों को चीर कर शायद उस तक पहुंच गई। हो हो हो, वो जोर से हंसता जा रहा था और उसी हंसी के बीच अहिल्या को चलने के लिए कहकर राजू फिर बढ़ गया। थोड़ी दूर चलने पर ही उन्हें आमा की हवेली की अस्पष्ट रोशनी दिखने लगी। मान बहादुर शायद उन्हीं को ढूंढने लालटेन लेकर निकल गया था। बहुत दूर जाने तक भी जब उनका कोई पता नहीं लगा तो वो निराश होकर लौट रहा था। उनके पैरों की आवाज़ सुनकर अपनी कुबड़ी पीठ को सतर्क करने का प्रयत्न कर वो हंसता हुआ बढ़ाया, कहाँ कहाँ ढूंढा आप लोगों को? कहीं चला गया था हुजूर? जहन्नुम में, कहता हुआ राजू अहिल्या को पीछे ही छोड़ धड़धड़ाता आगे बढ़ गया। अहिल्या की आंखों में अपमान के आंसू छलक आए। उसका सहवास क्या उसे ऐसा ही अप्रिय लगा होगा? बसंती और धरणीधर दोनों ही भागते गेट तक आ गए। कहाँ छूट गई थी तू? मेरी तो फिक्र के मारे जान ही सूख गई। बसंती उससे लिपट गई जैसे वो बरसों बिछड़ी अहिल्या हो।
हाँ हो साली जीव, हम भी तुम्हारे विरह में आधे हो गए, पर तुम तो मज़े से हनीमून मना रही होंगी। शर्म नहीं आती आपको, जब देखो तब अपनी शहनाई छेड़ देते हैं। इतना थक कर आई है बेचारी, हाय राम, ये हाथ में क्या हो गया? जनार्दन के विचित्र हरे मलहम के लेप ने हथेली की खरोचों पर ठंडक तो पहुंचाई थी, पर रक्त के साथ वो भी सूख गया था और जितनी चोट लगी थी उससे कहीं अधिक दिखने लगी थी। कुछ नई खरोंचें लग गई थीं। अहिल्या ने हथेली पीछे कर ली। देखूं देखूं। धरणीधर उसकी दोनों हथेलियां पकड़कर उसे कमरे के उजाले में खींच ले गया। राजू हाथ मुंह धोकर तौलिए से रगड़ रगड़ कर पोंछ रहा था। उसे देखते ही अहिल्या फिर झल्ला उठी। छोड़िए जीजाजी, कुछ भी नहीं हुआ, हल्की खरोच है, कल तक ठीक हो जाएगी। धरणीधर डॉक्टरी मनोयोग से उसकी हथेलियां देखे जा रहा था। कितने दिनों बाद तो सुंदरी साली की हथेलियां पकड़ में आई हैं और कहती हो छोड़ दो, जाओ मेरा बैग तो ले आओ, उसमें कहीं डेटॉल की शीशी पड़ी है, रुई भी ले आना। रुई से हाथ की खरोचों को धो पोंछ कर धरणीधर ने पट्टी बांध दी। खाना मंगवाओ जी, अब तो आते कुल बुला रही हैं। अभी तक साली जी की चिंता ने भूख प्यास सब भुला दी थी। मैं कुछ नहीं खाऊंगी जीजा जी, आप लोग खाइए, बिल्कुल भूख नहीं है, मैं तो चलकर सोती हूँ। वो उठकर बगल के कमरे में चली गई। उसके जाते ही बसंती ने धरणीधर को चीर कर रख दिया। आपने उसे नाराज कर दिया, जब देखो तब उसे छेड़े ही जाते हैं। राजू दा को भी कभी बड़ा बेढब गुस्सा आता है। भगवान के लिए अब कोई ऐसा मजाक मत कर बैठिएगा। वो सहसा गिड़गिड़ाने लगी। देखेंगे भाई, वायदा हम नहीं कर सकते, एक ही शर्त पर कर सकते हैं। कहकर नवेली पत्नी को छेड़ता वो उसके मुंह के पास ही अपना मुंह ले आया। छी छी, राजूदा आबा के कमरे में गए हैं, आते ही होंगे। शर्म लाज क्या कुछ नहीं है आपको? पति को जबरन पीछे ठेलती वो उठ गई। एक बार अहिल्या को बुलाकर लाती हूँ, देखूं क्या कर रही है। अहिल्या पलंग पर लेटी दोनों पट्टी बंधी हथेलियां छाती पर धरे छत को देख रही थी। बसंती को देखकर बैठ गई। हाय, थोड़ा तो खा ले अहिल्या, मद्दा ने तीन तीन सब्जियां बनाई हैं, क्या तबीयत ठीक नहीं है? तू भाग क्यों गई थी बता तो? त्रिकालदर्शी बाबा थे अहिल्या, सच तू रुकी होती तो तेरा भी हाथ देखते। वो उसके पास बैठकर उसकी चूड़ियां सहलाती बोलती जा रही थी। बोलने में उसके मुंह में बार बार थूक भर जाता था और रसीले होंठ और भी रसीले लगने लगते थे। क्या बताया तेरे बाबा ने? अहिल्या ने फीकी मुस्कुराहट के बीच पूछा। कहते थे, वो लाश से गुलाबी पड़ गई। इधर उधर देखती वो धीरे से बोली, कहते थे मेरे तीन बेटे होंगे। मुझसे भी उन्होंने कुछ कहा है, जानती है? और गंभीर होकर अहिल्या ने एक ही सांस में उन धूर्त पाखंडियों की सारी बातें बतला दी। बसंती स्तब्ध होकर पत्थर की बुत बन गई। एक ही पल में उसकी श्रद्धा का मंदिर ढह गया। तीन तीन किलकते पुत्रों का सुस्वप्न एकाएक दुस्वप्न मात्र बनकर रह गया। इसी बीच मद्दा उन्हें खाने के लिए बुलाने आई और बड़े यत्न से उन्हें खिलाकर बोली, आमा जग गई हैं, एक बार उस कमरे में भी हो आना। वैसे आज गुमसुम ही बैठी हैं, कभी कभी मालकिन ऐसे ही गुमसुम बनी घंटों बैठी रहती हैं।
बसंती, राजू और धरणीधर ही गए। अहिल्या थकान का बहाना बनाकर सो गई। अहिल्या, एक बार बसंती ने निकट आकर धीरे से कहा, सो गई क्या? और नींद भी ऐसी है इस लड़की की, बाप रे बाप। एकदम घोड़ा बेचकर सोती है, वो बड़बड़ाई। थोड़ी देर तक धरणीधर बेसरी लय में गुनगुनाकर स्वयं ही चुप हो गया। खिड़की से आती सूर्य की प्रखर किरणों की चकाचौंध से अहिल्या की आंखें खुली तो वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। पास के तीनों पलंग खाली थे। खाली ही नहीं, उनके बिस्तर फिर से लगाकर पलंग पोशों की एक एक शिकन ऐसी दुरुस्त थी कि लगता था उन पर सोने वाले बहुत पहले ही उठ गए हैं। अहिल्या कंबल फेंक कर खिड़की के पास खड़ी हो गई। आज तक क्या उसकी किसी पर्वत यात्रा ने उसके चित्त को ऐसे अनुपम आह्लाद से भर दिया था? हाय, तुम कब उठी? अभी अभी मैंने मद्दा को देखने भेजा तो लौट कर बोली, वहां तो ऐसे सो रही है कि नगाड़े बजाकर भी शायद नहीं जगेगी। दोनों हाथ एक दूसरे से रगड़ को सूखा आटा निकाल रही थी। तूने मुझे क्यों नहीं जगाया? सुबह ही सुबह ये क्या बनाकर आई हो? हाय राम, ये सुबह धरी है, दस बज गए। राजू दा को नौ बजे की बस पकड़नी थी, उन्हीं के लिए नाश्ता बनाया। तुझे ऐसी गहरी नींद आई थी कि उठाने में कसक लगी। फिर मद्दा तो मदद कर ही रही थी, तू भी हाथ मुंह धो ले, ये भी आते ही होंगे, राजू भैया को बस स्टैंड तक पहुंचाने गए हैं। बसंती फिर चली गई। हाथ मुंह धोकर उसने हाथ की पट्टियां खोल दी। पिछली रात का कोई भी स्मृति चिन्ह वो नहीं रहने देगी। एक एक कर उसने बैग में इधर उधर फैली चीज़ें रख दी। एक थाल में नमकीन पूड़ियाँ और हल्दी से पीले छोंके आलूओं की खुशबू से कमरा तर करती हंसती हंसती बसंती आ गई। पीछे पीछे पसीना पोंछती मद्दा थी। आज चटपट नाश्ता कर लें, ये तो अब आएंगे नहीं, नाश्ता करके गए हैं। कह रहे थे कि ठीक समय पर तुम लोग बस स्टैंड पर पहुंच जाना। चाय पीकर मैं तुझे इष्ट का मंदिर दिखाने ले चलूंगी। अहिल्या को भूख नहीं थी, पर बसंती के चटकारे ले लेकर खाने का ढंग ऐसा था कि उसकी भी भूख जग गई। आमा तो खुराक पाकर फिर सो गई, अब तो जगेगी नहीं। मान बहादुर हमारे बैग ले चलेगा, मंदिर से ही हम नीचे उतर जाएंगी। अहिल्या को किसी प्रकार का उत्साह नहीं रह गया था, पर वो अनमनी सी तैयार होने लगी। आमा अफीम की फिरंग में पड़ी थी, इसलिए उसे विदा लेने का प्रश्न ही नहीं उठता था। बसंती ही अकेली उनके पैर छूने चली गई। अहिल्या चीज़ों को बटोर कर बैग में रख रही थी कि उसे बिजली का सा झटका लगा। राजू उसकी एक जासूसी पुस्तक पढ़ रहा था और वो शायद वहीं भूल गया था। अहिल्या उसे उठाकर रखने लगी कि पट से उसके पन्नों से रैक्सी का उसके नाम आया एक कार्ड नीचे गिर पड़ा। अहिल्या का कलेजा धक धक कर उठा। छी छी, क्या सोचता होगा वो कि उसके मित्र ऐसे निर्लज्ज और बेहया हैं। रैक्सी ने उसे अल्मोड़े के पते पर ही वो कार्ड भेजा था। उसमें अहिल्या का ही एक पेंसिल स्केच बना था और उसके नीचे लिखा था, माई लव। छी छी, राजू उसे रैक्सी की प्रेयसी ही समझे चला गया था। अहिल्या ने कार्ड को लिफाफे में डालकर ही उस पुस्तक के भीतर रख दिया था और फिर वो विवाह की हड़बड़ी में उसके विषय में सब कुछ भूल गई थी। कार्ड के टुकड़े टुकड़े कर अहिल्या ने खिड़की के बाहर फेंक दिया था। बसंती उसे बुलाने आई तो वो बैग लिए तैयार थी।
एक सुरंग के भीतर होकर वो उनके इष्ट के मंदिर में पहुंची। काल भैरव की प्राचीन मूर्ति मंदिर के ही अनुरूप थी। देव प्रतिभा के सामने ही एक छोटी सी बावड़ी थी, जिसके ऊपर नाशपाती का एक ऊंचा दरख्त मंदिर के पूरे अहाते को घेरे खड़ा था। कुछ सूखी पत्तियां बावड़ी के हरे से पानी में कागज की छोटी छोटी नावों की मंथर गति से तिर रही थीं। थैली में से निकालकर बसंती ने नारियल, सिंदूर, सुपारी, वस्त्र चढ़ाकर अहिल्या को भी कुछ पुष्प थमाए। ले तू भी चढ़ा दे, बड़े वरदाई हैं, जो भी मांगो वही दे देते हैं। फिर वो आंखें मूंद कर न जाने किस मनोकामना की पूर्ति के लिए आंचल फैलाकर खड़ी हो गई। कैसी सरल श्रद्धा है इसकी और कैसा अटल विश्वास, अहिल्या सोच रही थी। वो स्वयं हाथ के फूल हाथ में ही लिए काल भैरव की मूर्ति की ही अचल भंगिमा में खड़ी थी। काश वो भी बसंती के से सरल विश्वास से कुछ मांग सकती। बसंती माथा टेक कर उठी तो अहिल्या हाथ में व्यर्थ पुष्पांजलि लिए खड़ी ही थी। अरे फूल चढ़ाती क्यों नहीं? चौंक कर पसीने से कुमलाए फूल चढ़ाकर अहिल्या बाहर आ गई। बसंती मार्ग भर चिड़िया सी चहकती रही। बस स्टैंड पर बस उन्हीं का इंतजार कर रही थी, उनके बैठते ही छूट गई। जब वे अल्मोड़ा पहुंचे तो अंधेरा हो गया था। ताई बासी पूड़ियों का अंबार लगाए बांट रही थी। पुत्री जमाता को देखकर सुभद्रा हाथ का काम छोड़कर उठ गई। कैसा लगा हमारा गांव? हंसकर उसने पूछा। गांव क्या अच्छा खासा शहर है, हमें तो बहुत बढ़िया लगा, बल्कि लौट के आने को जी ही नहीं कर रहा था। कर्नल अखबार की ओट लगाए ही बैठा रहा। अहिल्या को पहली बार पिता की कठोर मुद्रा देखकर भय हुआ। क्या मन ही मन जान गए थे कि वो अम्मा से मिला ही है? राजू तो मरा चला गया, सुभद्रा धरणीधर से कह रही थी। बहुत तेरा रोका कि कल बहनोई के संग चले जाना, आज की तो उसकी छुट्टी भी थी, पर माना ही नहीं। बाप की ही सनक चढ़े है लौंडे को। अच्छा राजूदा चला गया, कितना झूठा है। बसंती माँ के पास ही बैठ गई। मुझसे कह रहा था अल्मोड़े में एक दो काम है, ड्राई क्लीनर के यहाँ कुछ कपड़े पड़े हैं, अला है फला है, इसी से पहली बस से जा रहा हूँ। और क्या तो हिना भाभी भी चली गई अम्मा? और क्या सब चली गई? आजकल की बहुएं क्या अपने मर्दों को छोड़कर रही हैं? वो तो हमारा ही जमाना था। कह एक लंबी सांस खींचकर सुभद्रा ने कर्नल की ओर दृष्टिपात कर अपना शब्द भेदी बाण ताना। अहिल्या मिलाई अपनी अम्मा से? आवाज फुसफुसाहट की ही थी, किंतु ऐसी फुसफुसाहट थी जो कभी अस्पष्ट नहीं रहती। कर्नल अखबार लेकर बाहर चला गया। हाँ अम्मा, काकी इतनी सुंदर लग रही थी कि अब क्या कहूँ, पर आंखें बंद थीं, ध्यान में थीं, इसी से उन्होंने अहिल्या को नहीं देखा। ऐसा भी क्या ध्यान, मरी देख तो लेती बिटिया को। क्या पत्थर का कलेजा था?
अहिल्या इस बीच भीतर खिसक गई। सुभद्रा फिर फुसफुसाई, हद है, इतने बरसों में बिटिया मिली और मरी ध्यान लगा के बैठी रही। ऐसे ही तो तिरिया चरित्र दिखावे थी तेरी काकी, मरद भी क्या करे। बसंती के सम्मुख काकी का पवित्र शांत चेहरा आ गया। वो माँ की टीका टिप्पणी में कोई भाग न ले सकी। दूसरे दिन वो धरणीधर के साथ विदा हो गई तो अहिल्या को सारा घर काट खाने लगा। भाभियां भी चली गई थीं। ताई की बकवास से उसके सिर में दर्द होने लगा था। उधर पापा का मूड बिगड़ता ही जा रहा था। बिगड़ने का कारण भी वो जानती थी। इधर उधर जाकर शायद कुछ थोड़ी बहुत खुराक जुटा भी लेते होंगे, पर रात को सोने से पहले जिस नियमित खुराक का उन्हें अभ्यास था वो न मिलने से वो चिड़चिड़ा उठे थे। पापा, वो रात को कर्नल की कुर्सी के पीछे जाकर खड़ी हो गई। क्या है बेटी? कर्नल का कंठ स्वर आश्चर्यजनक रूप से ठंडा था। पापा चलिए अब कलकत्ता लौट चलें, मेरी तबीयत यहाँ से उचट गई है। अहिल्या का गला भारी हो गया। क्यों, कहा था ना मैंने? कुर्सी अहिल्या की ओर मोड़कर कर्नल ने हंसकर कहा, अल्मोड़ा का नशा भंग के रसीले नशे की ही तरह उतर जाता है। तेरी तबीयत नहीं लगती तो कल प्रोग्राम बनाएंगे। नहीं पापा, अब प्रोग्राम वोग्राम कुछ नहीं, कल ही चल दीजिए। पगली लड़की, कल शनिचर है, शादी के घर से पहाड़ में शनिचर मंगल के दिन अतिथियों को विदा नहीं किया जाता। भाड़ में जाए आपका पहाड़। वो पैर पटकती अपने कमरे में जाकर बिना खाए पिए ही सो गई। दूसरे दिन ताई के बहुत रोकने पर भी अहिल्या ने जाने की तैयारियां कर लीं। वो सचमुच ही कलकत्ता पहुंचने के लिए छटपटाने लगी। पहले पहुंचते ही दौलत को फ़ोन करेगी। अमिता तो पास ही रहती थी, उसके कमरे में बिजली जली देखकर स्वयं भागती आएगी। फिर तीनों मिलकर बैठेंगी तो वो अपनी पर्वत यात्रा के रोचक संस्मरण सुनाएगी। वो सोच रही थी, अब क्या फिर कभी पहाड़ जाना होगा? क्या पता एक बार फिर आना पड़े। जिस अभिप्राय से पापा उसे लेकर आए थे वो तो सिद्ध हुआ नहीं। वो मन ही मन कई उधेड़बुनों में उलझती जा रही थी कि कर्नल स्वयं उपस्थित हो गया। बेटी, मेरे साथ थोड़ा बाजार करने चलना होगा तुम्हें, चटपट तैयार हो लो, बहुत सी चीज़ें ले जानी होंगी। अहिल्या आश्चर्य से कर्नल की ओर देखकर फिक से हंसती, आप भी पापा बस बच्चों की सी बातें करते हैं। भला इस सड़ी सी बाजार में आपको क्या मिलेगा? उल्टे बांस बरेली को जा रहे हैं आप कलकत्ता और शॉपिंग करेंगे अल्मोड़ा, आखिर लेंगे क्या पहाड़ी मिठाई? अहिल्या को स्वयं पहाड़ की खोए की गहरे कत्थई रंग की सफ़ेद पोस्ता चिपकाई बाल मिठाई और हरे हरे पत्तों में पान के बीड़े के आकार की सिंघौड़ी बहुत पसंद थी, पर आज वो जानबूझकर पापा को चिढ़ाने पर तुली थी। एक दिन समझेगी बेटी पहाड़ के अनोखे मोह की कैफियत को। मैं तो सोचता हूँ कि एक प्रवासी आईसीएस भी पहाड़ छोड़ेगा तो उसके साथ इन पहाड़ी तोहफों की एक पोटली अवश्य होगी। अच्छा, अब तू देर मत कर। अहिल्या कोट डालकर कर्नल के साथ बाजार को चल दी। पीछे पीछे हाथ में एक बड़ी सी टोकरी लिए भौनिया था। कल को बाप बेटी की शानदार जोड़ी चली जाएगी सोचकर वो बहुत उदास था।
मेम सी गोरी चिट्टी अहिल्या के उदार उत्कोच ने उसे उसका दासानुदास बना दिया था। अल्मोड़ा के बाजार का आरंभ और अंत आख्योपन्यास की भांति कई परतों में बढ़ता जा रहा था। पत्थर के ऊंचे नीचे ढलान पर चढ़ती उतरती अहिल्या कभी स्केट सा करने लगती और कभी अप्रत्याशित चढ़ाई से हाँफ कर कर्नल से पिछड़ जाती। प्रत्येक दुकान का अपना निराला ही व्यक्तित्व था। कहीं पर छोटी छोटी दुकानों में कपड़े के रंग बिरंगे थान चुने रखे थे। न उनमें नायलॉन या डेक्रॉन बेचते कलकत्ते के भड़कीले सेल्समैन थे, न जगमगाती बत्तियाँ। रंग बिरंगी छींटें और फूलदार नेपाली ढाक के थान, जिनके लाल, पीले और हरे फूल शायद उस दिन की प्रतीक्षा में थे जब कोई पर्वतीय सुंदरी उनका लहंगा सिलाकर अपने उस पहाड़ी मगजीदार लहंगे के घुमेरों को घुमा घुमा कर उनका अस्तित्व धन्य कर देगी। एक और तंबाकू के पिंडों का पहाड़ लगाए कई छोटी छोटी दुकानें थीं, जिनके दमदार कड़वे तंबाकू की खुशबू से अल्मोड़ा की बाजार के ओर छोर महक रहे थे। कहीं घुरड़, कांकड़ और चीते की खाल लटकाए सुर्ख सुर्ख गालों वाले सुदर्शन शाह आओ गुरु आओ गुरु कहते शुतुरमुर्ग के अंडे के आकार के कागजी अखरोट बेच रहे थे। उनका कहना था कि गुलाब का फूल भी उनके अखरोटों के नाजुक छिलके को तोड़ सकता है। कुछ शाह जी की अवधि नवाब की सी दूधिया सूरत और कुछ उनके कहने के अनोखे ढंग से कर्नल उनकी दुकान पर खड़ा हो गया। अच्छा, क्या सचमुच ही गुलाब का फूल भी इन्हें तोड़ देगा दीदी? भौनिया ऐसी अद्भुत बात आज ही सुन रहा था। किसी गत यौवना के ढलते यौवन की भांति ढलती अपनी हाफ पैंट को छाती तक खींचकर उसने अहिल्या से पूछ लिया। हाँ जी हाँ, कागजी हैं कागजी, कल ही दो बोरे अस्कोट से मंगवाए हैं, कितने दे दूँ सरकार? बड़े सस्ते लगा दूंगा, चार रुपये सेर। सुदर्शन शाह तराजू की उलझी डोर ठीक कर रहे थे कि किसी अनुभवी जौहरी की भांति भौनिया ने एक अखरोट को उठाकर दन्न से बाजार की पथरीली सड़क पर दे मारा। गेंद की तरह उछलता अखरोट बिना टूटे ही अपने नाजुक छिलकों का विज्ञापन व्यर्थ कर गया। एकदम काठी अखरोट है साला। चलो दीदी, दूसरी दुकान में बिहारी शाह ढाई रुपए सेर देता है। भौनिया पैंट संभालता आगे बढ़ गया। उसके पीछे सुदर्शन शाह की चुनी गालियों के तीरों की बौछार बड़ी देर तक आती रही। अखरोट लेकर कर्नल को कई परिचित बंधु बांधवों की भीड़ ने घेर लिया। अहिल्या को मन ही मन पापा पर झुंझलाहट आने लगी। हद होते हैं ये पहाड़ी रिश्तेदार। क्या निगुणों की आंखें नहीं हैं जो उसे सड़क के कोने में अकेली खड़ी देखकर भी कर्नल को बातों में बांधते जा रहे थे। बड़ी देर तक बातें चलती रहीं और फिर अहिल्या को अकेली खड़ी देख कर्नल उनको स्वयं ही विदा देकर आ गया। सॉरी बेटी, तुम्हें बड़ी देर तक इंतजार करना पड़ा, पर बहुत से बचपन के साथी मिल गए थे। अहिल्या बिना कुछ कहे ही चलती जा रही थी। मनी मन कर्नल के प्रति झुंझलाहट चेहरे पर भी उभर आई थी। इसी से कर्नल भी जल्दी जल्दी बाजार का सौदा निपटा कर घर लौट आया।
सुभद्रा घुटनों तक साड़ी समेटे अपनी मुगदर सी टांगों में तेल की मालिश कर रही थी। उन्हें देखकर अचकचा कर उसने साड़ी नीचे खींच दी और हंसकर बोली, मिठाई लाए हो देवर, मुंह मीठा कराओ तो एक खुशखबरी दूं। वाह मिठाई, ये लो, कहकर कर्नल ने पूरी टोकरी सुभद्रा को थमा दी। शिरोमणि जी आए थे। सुभद्रा देवर के पास ही खिसक कर फुसफुसाई, कौन होंगे ये? अहिल्या भीतर कमरे में दीवार से कान सटाकर ही कर्नल और ताई की बातें सुनने लगी। सच कह रही हो? क्या कुछ कह भी गए? हाँ हाँ जी, कहेंगे क्यों नहीं। एक बार तो जी में आ रहा था खूब कस कस के सुनाऊं शिरुआ के बच्चे को कि क्यों जी देवर, अब कहाँ गया चार पुश्तों का रिश्ता। पर फिर सोचा जैसे मेरी बेटी वैसी तुम्हारी, चलो एक नहीं तो दूसरी ही सही। अरे लला, सुभद्रा ने भी दुनिया देखी है। ताई का स्वर क्रमशः झुंझलाहट और क्रोध से तीखा होता जा रहा था। ये कोई चार महीने हुए इन्हीं शिरोमणि का लड़का आईएएस में आया तो हमने भी बसंती की कुंडली भेजी थी तो खोटे सिक्के सी फेर दी। बोले बोज्जू राम राम, ऐसा रिश्ता सुनने से भी पाप लगता है। अभी तो हमारे बीच चार ही पुश्तें हुई हैं। बसंती का मामा हुआ सर्वेश्वर। हम भी भैया चुप रहे, पर आज कहाँ गया वो रिश्ता? जैसी बसंती वैसी अहिल्या। कर्नल को सुभद्रा की यही आदत नापसंद थी। हर मीठी शरबती घूंट में वो विष अवश्य टपका देती थी। अच्छा, रिश्ता तो ऐसा कुछ नहीं है, अगर है भी तो अब ये सब कौन मानता है? क्यों नहीं देवर, वही कहने आए थे कि उन्हें इस रिश्ते में कोई आपत्ति नहीं है। जाने से पहले ही कन्या को वे टीका कर जाएंगे, अब तुम जानो, कहकर सुभद्रा तेल की कटोरी लेकर उठ गई। अहिल्या सब कुछ सुनकर स्तब्ध थी। बरामदे की काठ की रेलिंग पर उसकी मुट्ठी की पकड़ ऐसी कड़ी हो गई कि अंगुलियां दुखने लगीं। पहाड़ आकर पापा ने उसे भी पहाड़ की भेड़ बकरियां ही समझ लिया, जहां चाहे हाँक दिया, देख लेगी वो भी। ठीक है, मैं एक बार उनके यहाँ हो ही आऊँ, कल तो फिर सुबह ही जाना होगा, कहता कर्नल शायद अपने स्वेटर धरने भीतर आया। बरामदे की रेलिंग को छोड़कर अहिल्या सीधी खड़ी हो गई। अब आपको इस समय कहीं नहीं जाना होगा पापा। किसके यहाँ जाने को कह रहे हैं आप? कर्नल अवाक रह गया। अहिल्या के दोनों नथुने क्रोध से फड़क रहे थे। लगता था वो किसी प्रकार से अपने को संयत किए खड़ी है। क्यों, क्या मैं कलकत्ता से यहाँ बसंती की शादी के लिए ही आया था? कर्नल का रक्तचाप शत्रु की भांति उसके सिर पर चढ़ा आ रहा था। चलने से पहले मार्ग भर क्या वो अहिल्या को समझाता नहीं आया था? अपने ही समाज में विवाह करने की इच्छा क्या बार बार अहिल्या ने पिता के सामने नहीं दोहराई थी? तब क्या कलकत्ते के किसी छोकरे ने तो उसका दिमाग नहीं फिरा दिया? मल्लिका ने उसे फिरंगी रैक्सी के लिए सावधान तो कई बार किया था। शिरोमणि कुमाऊं के सिरमौर हैं, जानती है लड़की? अब के कर्नल का स्वर पिता का नहीं, जूट पटसन के लखपति व्यवसायी का था। आईएएस लड़के पहाड़ में क्या सहज में मिलते हैं? उस पर बाप की नैनीताल में तीन तीन कोठियां हैं। नाना ने डरबी की लॉटरी जीती थी। देखने में लड़का जरा सांवला है, पर ऐसे ठसके का है कि अब तक तेरह लड़कियां नापसंद कर चुका है, जिनमें से तीनों के बाप एसपी थे।
ठीक है, किया करें पापा, मुझे उसकी पसंद नापसंद से कुछ लेना देना नहीं, पर मुझे अभी विवाह ही नहीं करना है। पिता पुत्री का वार्तालाप सुभद्रा शायद कहीं से कान लगाकर सुन रही थी। एकाएक वो हंसती हंसती भीतर आ गई। पढ़ी लिखी लड़की है ना लल्ला, इसी से इतना मीन मेख निकाल रही है। क्यों, क्या कहीं और लड़का वड़का तो नहीं छांट धरा है हमारी भतीजी ने? स्वर को जितना ही मिठास में घोलकर प्रस्तुत किया गया था, उसकी उतनी ही कड़वाहट से अहिल्या तिलमिला गई। तुहिना के जहर बुझे तीर वो बड़े धैर्य से सहती आई थी, पर आज उससे चुप नहीं रहा गया। कोई लड़का पसंद ही किया होगा तो क्या आपको बताना जरूरी है ताई? सुभद्रा का चेहरा अपमान से लाल पड़ गया। नंदी की बित्ते भर की छोकरी उसी के घर में उसका अपमान कर गई। चुप रहना उसका स्वभाव नहीं था। आंखों पर आंचल धर कर वो जोर जोर से रोने लगी। कौन कहेगा इसी अहिल्या को मैंने कैसे लाड़ से पाला होगा, आज मेरे मुंह लग रही है। मेरा क्या, कर ले किसी मुसलमान क्रिस्तान से शादी, बाप का नाम उजागर कर, हमारा क्या। हतप्रभ सा कर्नल इधर उधर देखने लगा। क्या कह रही हो तुम, देखो तो सही, पास ही कृपाल दत्त जी का मकान है। अहिल्या ताई जी से माफ़ी मांग, बच्ची है भाभी से माफ़ कर दो। कर्नल सचमुच ही गिड़गिड़ाने लगा। मैं कौन होती हूँ माफ़ करने वाली, दीन दरिद्र पहाड़ी ताई से भला तुम्हारी मेम सी बेटी माफ़ी मांगेगी। सुभद्रा स्वर के आरोह अवरोह रचाती रोती रही। उस दिन रात को बाप बेटी भूखे ही सो गए। दूसरे ही दिन प्रातःकाल अहिल्या ताई से मिलने गई तो उसका चेहरा लटका ही था। बिना कुछ कहे रोली का तिलक खींचकर सुभद्रा ने उसे एक दस का नोट थमा दिया और स्वर को व्यंग की शान में तीखा कर बोली, माफ़ करना हमारी कही सुनी, पढ़ी लिखी होती तुम्हारी नई अम्मा की तरह तो शायद तुम्हें मना भी लेती। अहिल्या ने दस का नोट थाली पर ही धर दिया और आंखों के आंसू रोकती भुनभुनाती बाहर निकल आई। कैसा उत्साह था पहाड़ आने का, पर आज सब उत्साह ठंडा पड़ गया। पर्वतीय समाज ने उसे दूध की मक्खी की भांति निकाल कर फेंक दिया था। अब क्या वो फिर कभी पहाड़ आ सकेगी? पापा उस पर बहुत नाराज हो गए थे। मार्ग भर बिना एक शब्द बोले ही यात्रा संपन्न हुई। कलकत्ता पहुंचते ही अहिल्या पहाड़ की सारी कड़वाहट भूल गई। ताई के वज्र कठोर वाक्यों की चुभन के बीच बसंती की स्मृति सारी कसक मिटा देती। उसकी सरल आकृति, भोली मस्तानी आंखों का स्नेह, धरणीधर की निष्पाप ठिठोलियाँ और उन्मादिनी अम्मा का चीनी गुड़िया सा चेहरा, सब बार बार किसी रोचक डॉक्यूमेंट्री की भांति उसकी आंखों में तैरने लगते। इन सब के बीच न चाहने पर भी उसे एक और चेहरे की स्मृति विवल कर देती। जिस व्यक्ति ने उसे तनिक भी प्रश्रय देने की चेष्टा नहीं की, जिसके अजेय पौरुष को उसका सौंदर्य केवल एक दो बार ही व्यर्थ सी चुनौती देकर हार कर रह गया, उसके प्रति उसके खिंचाव की क्या व्याख्या हो सकती थी? फिर पर्वतीय समाज के विकट चक्रव्यूह में फंसकर वो क्या स्वेच्छा से ही प्राण गंवा सकेगी?
रात भर की उधेड़ बिनों के बीच उसने सुबह उठते मल्लिका के यहाँ जाने का प्रोग्राम बना लिया। आते ही फ़ोन भी किया था, पर बड़ी देर तक घंटी बजती रही थी। क्या पता माशी कहीं चली गई हूँ। बड़े तड़के ही उसकी आंखें खुल गईं। इतने दिन बाहर रहने पर भी कमरे की व्यवस्था में कोई त्रुटि नहीं आई थी। खिड़की के कांच चमक रहे थे, पीतल के स्विच में घिस घिस कर ब्रासो किया गया था। फूलदान में ताजी लिली महक रही थी। जाने के दिन जल्दी में वो जूड़े के कुछ कांटे मेज पर छोड़ गई थी, अब भी वैसे ही बिखरे पड़े थे। ओ माँ दीदीमणि, तुमी जे रोगा होए एसोछे, मागो की चेहरा होएछे शाट शाट। अर्थात ओ माँ दीदी मनी, तुम तो दुबली होकर आई हो, अरे कैसा चेहरा हो गया है, हाय हाय। ननी बाला चाय की ट्रे लेकर खड़ी रह गई। कहाँ दुबली हुई हूँ नोनी, ला चाय बना दे जल्दी, मुझे अभी माशी से मिलने जाना है। हाँ जी, लो अब मिलेंगे ना माशी से, हैं कहाँ जो मिलोगी। ननी बाला का स्याह चेहरा म्लान हो गया। वो अहिल्या की सबसे मुँह लगी नौकरानी थी। उसकी माँ मल्लिका को मालिश करने आती थी। उसी के साथ ननी बाला को देखकर अहिल्या बड़े आग्रह से अपने साथ ले आई थी। तब से वो उसी के साथ थी। उसके काले रंग के भारी बदन ने ही उसके विवाहकाश को अब तक आच्छादित कर रखा था, किंतु उसकी बड़ी बड़ी आंखों और शरीर की पुष्ट गठन ने बंगले के कई भृत्यगणों को विवेक भ्रष्ट कर दिया था। उसका पिता नामित था, इसी से पिता के कुल के सब गुण उसमें वर्तमान थे। वो बंगले पर के नौकरों की चुगली लगा कईयों को निकाल चुकी थी। क्यों, क्या हुआ नोनी, क्या माशी को कुछ हो गया? अहिल्या हड़बड़ा कर उठ बैठी। हूँ, उन्हें होगा क्या भला। पूरी बात की पुड़िया एक साथ खोलना ननी बाला को पसंद नहीं था। वो फिर चुप हो गई। अहिल्या ने खींच कर उसे झकझोर दिया। कहती क्यों नहीं अभागी, बोलना। तुम्हारे मैशो अर्थात मौसा नहीं रहे और क्या। सुना उस दिन सास बहू में खूब लड़ाई हुई। लड़ झगड़ कर बहू जी सिनेमा देखने चली गईं। जब लौटी तो अर्थी तैयार हो रही थी। पूरे कलकत्ता में ऐसा हल्ला मचा, खूब थोड़ी मुड़ी हुई कि पूछो मत। दूसरे ही दिन सुबह से बहू जी गायब हो गई। कोई कहता है कि हुगली में कूद गई, कोई कहता है किसी के साथ भाग गई। वो तो अच्छा हुआ साहब आ गए, नहीं तो वो फिर चुप हो गई। नहीं तो क्या? अरे यही कि सोनपाड़ा की बहू जी कह रही थी, नोनी हो ना हो तेरे साहब के पास ही भाग गई हैं। अब चलूं दीदी, साहब के कमरे में भी तो चाय पहुंचानी है। अरे एक खबर तो तुम्हें देना ही भूल गई, तुम्हारा वो फिरंगी दोस्त था ना दीदी मनी, राखोस अर्थात राक्षस। ननी बाला की रैक्सी पर विशेष कृपा थी। अपने घोर कृष्ण वर्ण की पीड़ा को वो रैक्सी की फिरंगी सफ़ेद रंग की तुलना में अत्यंत तुच्छ पाकर अपनी सारी कुढ़न उसे राक्षस नाम से पुकार कर मिटाती। तो क्या हुआ उसे? क्या वो भी हुगली में कूद गया? अहिल्या खींचती जा रही थी। आहा दीदी मनी, कूदे उसके दुश्मन, उसने तो दौलत दीदी से ब्याह जो रचा लिया। ऐसा सुंदर लग रहा था दीदी, काली पारसी टोपी लगाए दौलत दीदी के साथ घूमने जा रहा था। ऐसी कलेजे में छुरी लगे हमारे। आहा रे, आमरी दीदी लायक जोड़ी थी और कहाँ मुआ गया ब्याह करने।
अहिल्या उसकी बात सुनते ही दौलत को फ़ोन करने भागी। खूब कोरी कोरी सुनाएगी दौलत को, ऐसे लुक छिप कर भला ब्याह रचाया जाता है? क्या उसके पहाड़ से लौटने तक रुका नहीं गया उससे? फ़ोन करने पर पता चला कि रैक्सी दौलत हनीमून मनाने कश्मीर चले गए हैं। उसका कंठ स्वर सुनकर रूसी की गहर से रुंधी आवाज़ अहिल्या को कर्ण कटु लगी। अच्छा रूसी, सो लॉन्ग, फिर बातें होंगी, कहकर उसने रिसीवर ठाए से पटक दिया। नहा धोकर उसने साड़ी बदली और अमिता दत्त को बिना फ़ोन किए ही उसके घर की ओर चल दी। क्या पता फ़ोन करने पर पता लगेगा कि उसने भी चटपट शादी रचा ली है। अमिता के फ्लैट के निचले भाग में एक लंगड़ा सिंधी बूढ़ा विदुर रहता था। उसकी न्यू मार्केट में दालमोट की बहुत छोटी सी दुकान थी। वो भी अहिल्या का अनन्य उपासक था। कई बार बड़े बड़े कागज़ के ठोंगों में वो उसके लिए विशेष रूप से तैयार की गई दालमोट भेजा करता था। आज वो कार से उतरी तो सिंधी बूढ़ा कहीं नहीं था। द्वार पर ताला पड़ा था, पर अमिता की खिड़की के खुले पट देखकर वो आश्वस्त होकर सीढ़ियाँ चढ़ गई। धीरे धीरे सीढ़ियों पर बिल्ली के से पंजे रखते हुए ऊपर चढ़ी। आज अमिता को खूब छका देगी। कमरे में पहुंचकर उसने देखा, अमिता एक उपन्यास के ऊपर औंधी होकर पढ़ने में ऐसी दत्त चित्त थी कि अहिल्या की साड़ी की खसखस भी नहीं सुन पाई। उसके लंबे काले बाल उसकी सांवली नंगी पीठ पर इधर उधर बिखरे थे। उमस से तंग आकर उसने ब्लाउज खोलकर दूर फेंक दिया था और दोनों लंबी लंबी टांगों को ऊपर उठाकर दोनों एड़ियों के मजीरे से बजा रही थी। उसकी दोनों कोहनियाँ पलंग पर टिकी थी और बंगाली पाश पालिश अर्थात गाँव तकिया को आराम से टेक लगाए वो पढ़ती ही जा रही थी। बाप रे बाप, क्या भंग चढ़ाकर बैठी होगी, अहिल्या ने कहा तो वो बुरी तरह चौंक पड़ी और उसे देखते ही उठकर गले से लिपट गई। ओ माँ की मैं तुई कबे एली गो, अर्थात हाय माँ कैसी लड़की है ये, कब आई भला? पहले एक गिलास पानी तो पिला, पहाड़ से आई हूँ, जरा ठंडा पानी लाना, समझी? आंचल से नग्न पीठ को ढांपती अमिता भागकर कांसे के चौकोर गिलास में पानी ले आई और उसे एकटक देखती रही। भला क्या देख रही है ऐसे? मोटी हो गई हूँ ना? ना भाई, मोटी कहाँ हुई हो, देख रही हूँ कि पहाड़ के पानी ने सोने को और निखार दिया है। क्या कुछ कस्तूरी चंदन का लेप करती रही है वहाँ? हाँ जी हाँ, कस्तूरी चंदन ना को और कुछ। बाज आई ऐसी पहाड़ यात्रा से। मैं तो यहाँ आने को छटपटा रही थी, पर दौलत को तो देख, न चिट्ठी न पत्री, न होता तो निमंत्रण का एक फॉर्मल कार्ड सा ही भेज देती। बड़ी लंबी बात है, तू सुस्ता तो सब बताती हूँ। तू एक मिनट बैठ तो मैं चट से नहा लूँ। माँ गई है कृष्णनगर, मासी के लड़के का ब्याह है ना, बाबूजी भी चले गए, घर एकदम फाँका मतलब खाली है। इसी से आजकल इंग्लिश ब्रंच करके स्कूल चली जाती हूँ। अच्छा हुआ आज छुट्टी थी, नहीं तो मैं कहाँ मिलती। तू बैठ, मैं अभी आई। और अपने शरीर पर मले सरसों के तेल को रगड़ती अमिता चली गई। अहिल्या उसकी गाँव तकिया पर ही सिर धरकर लेट गई। कितनी क्लांत हो गई थी वो। जी में आ रहा था कि दिन भर यहीं पड़ी पड़ी अमिता की मीठी चरपरी बातें सुनती रहे, पर घर जाकर पापा के खाने पीने की भी तो व्यवस्था करनी होगी। कल तो दिन भर अमिता फिर मिलेगी नहीं। कितनी देर तक उसे स्कूल में रहना पड़ेगा क्या पता। अमिता ने एक अंध बधिर स्कूल में नौकरी कर ली थी और अहिल्या को लगता था उस नौकरी ने अमिता का हुलिया ही बदल दिया था। जो अमिता कलकत्ते भर के स्कैंडल का लेखा जोखा रखती थी, कौन किसके साथ भाग गई, कौन शीघ्र ही भागने वाली है, किसका अफेयर किसके साथ चल रहा है, ये सब अमिता ही रस ले लेकर अपनी सखियों को सुनाया करती थी। पर इधर वो एकदम ही उदासीन हो गई थी। अपने अंधे और बधिर छात्र छात्राओं की भांति क्या तू भी अंध बधिर होती जा रही है अमिता? दौलत ने पूछा था तो उसकी सदाबहार बड़ी आंखों में आंसू छलक आए थे। क्या पता, शायद तुम ठीक कह रही हो, कहकर वो उठ गई थी। अमिता नहाकर लौटी तो उसके चंदन के साबुन की सुगंध से कमरा महक उठा। भीगे बालों के जूड़े को निचोड़ निचोड़ कर वो पानी बाहर फेंकती जा रही थी। फिर भी पानी की असंख्य बूंदें उसकी पीठ को भिगो रही थीं। हाँ तो चल, पहले तो कुछ खा लिया जाए। ओरे मंगला, हमारा खाना यहीं ले आ, दो प्लेट लाना, समझा? पलंग पर ही अखबार बिछाकर उसने दो प्लेटें धर दी। कटी डबल रोटी, दो उबले अंडे और सार्डिन मछली का खुला टिन लेकर मंगला सब कुछ करीने से सजा गया। नहीं अमिता, मैं तो घर ही जाकर खाऊंगी, पापा अकेले हैं, एक तो वैसे ही उनका कुछ मूड ऑफ है। अरे चल भी, थोड़ा सा खाकर क्या फिर घर नहीं खा पाएगी? ये सार्डिन तो खा, तेरा सिंधी बूढ़ा ही दे गया था कल। सुनेगा तूने भी ये मछली खाई तो कल दो टिन और भेज देगा। अहिल्या ने हंसकर तीन छोटी छोटी मछलियां लेकर दो स्लाइस डबल रोटी के बीच धरकर मीच दी और एक गस्सा लेकर पूछा, आज दिखा नहीं, बोर है कहाँ? होना कहाँ, न्यू मार्केट में डंडी मारकर तेरे सपने देख रहा होगा। सुबह उठते उठते ही पूछता था, मिस दत्ता आ रही हैं आपकी सखी? जी मैं आता था पिच से थूक दूं साले की गंजी चांद पर। ये मुंह और मसूर की दाल, अभी हाल ही में बड़ी पोती आई थी, यही कोई हमारी तुम्हारी उम्र की होगी। सच? और क्या, पर ऐसा बदमाश है ससुरा, आधी रात तक सिनेमा के गाने गाता है। मछली भी उसी की खा रही है और निंदा भी उसी की। अहिल्या ने मीठी झिड़की दी। आए हाय, बड़ा मोह है लंगड़ू पर, कहो तो फोन कर दूं। अमिता ने कई छोटी छोटी मछलियों को भुर्ता सा बनाकर एक साथ मुंह में ठूंस लिया। बड़ी देर तक हल्की शल्की गपशप से अहिल्या का चित्त हल्का हो गया। दौलत रैक्सी का विवाह बिना किसी आडंबर के ही कैसे हुआ, सब अमिता ने बता दिया। मल्लिका मौसी को लेकर बड़ी गंदी गंदी बातें चल पड़ी थी, इसी से सब कुछ छोड़ छाड़ कर रात ही वे कहीं चली गईं। अहिल्या मल्लिका का प्रसंग छिड़ते ही उदास हो गई। एक एक कर उसकी आंखों के सामने मल्लिका की वात्सल्यपूर्ण हंसी, बड़ी बड़ी लाल डोरीदार आंखें, लंबी लंबी उंगलियां सब आ गईं। पहाड़ से लौटते ही कलकत्ता कितना बदल गया था। और समीर, उसको क्या हुआ? डनलप वाली नौकरी नहीं मिली? अहिल्या ने प्रसंग बदलने की चेष्टा की। अमिता स्वयं बात बदलने की चेष्टा करने लगती थी। उसे डनलप की नौकरी मिल गई। एकाएक सलज्ज संकुचित दृष्टि झुकाकर अमिता हाथ के मोटे उपन्यास को निरर्थक ही खोलने और बंद करने लगी। उसके मामा असम में मंत्री थे ना, उन्होंने चेष्टा करके दिलवा दी और इसी महीने की पच्चीस तारीख को उसी से मेरा विवाह हो रहा है अहिल्या। अमिता का स्वर बुझते दिए की लौ की भांति कांपने लगा। तू जानती ही है, माँ बापूजी सब दिन रात मुझे कोसते रहते थे। बंगाल में कन्या को क्या सहज ही में वर जुट जाता है? फिर मैं भी अपने कौमारे से ऊबती जा रही थी। अभी तो ठीक है अहिल्या। वो किसी गंभीर दार्शनिक की सी दलीलें पेश करती जा रही थी। चौबीस साल की मैं हो गई हूँ। जब स्कूल में अपनी सह अध्यापिकाओं को देखती हूँ तो उबकाई आने लगती है। चिड़चिड़ी कुंजड़ियों की तरह या तो वे लड़ती रहेंगी या फिर दुनिया भर के स्कैंडल लेकर उलझी रहेंगी। क्या पता एक दिन शायद हम भी ऐसी ही फ्रस्ट्रेटेड ओल्ड मेड्स बन जाएं। अहिल्या चुपचाप उसकी बातें सुन रही थी। एक दिन हमारी तुम्हारी यही लटें सफ़ेद पड़ने लगेंगी। अपने भीगे केश अंगुली में उलझाकर अमिता छल्ले से बनाने लगी। अंग गलितम पलितम केशम, फिर ना हमारी प्रशंसा होगी ना हमारी अभ्यर्थना। हमारा स्थान लेंगी नई नवेली षोडशियाँ। उन तनुदरी सुंदरियों को देखकर हम वैसे ही जल भुनकर राख हो जाएंगी जैसे miss Mallick, miss Mukherjee college में हमें देखकर हुआ करती थी। कोई सुंदर सा लड़का किसी किशोरी से हंस बोल लेगा तो हम कुड़ी मड़ी जाएंगी। छी, क्या सब पचड़ा लेकर बैठ गई अमिता। अहिल्या उठकर साड़ी की तह ठीक करने लगी। पर तू तो आज एकदम हेड मिस्ट्रेस की सी बातें करने लगी। समीर मिले तो मेरी ओर से बधाई दे देना। अब चलती हूँ। हाय, अभी नहीं अहिल्या। उसके दोनों हाथ खींचकर अमिता ने उसे जबरन पलंग पर बिठा दिया। अच्छा माफ़ कर, अब कुछ नहीं कहूँगी। न ब्रूयात सत्यम प्रियम। चाय पीकर जाना, ऐसी भी क्या जल्दी है भला। आज समीर ने भी यहीं आकर चाय पीने को कहा है। फिर मेट्रो में बड़ी अच्छी पिक्चर लगी है। नहीं अमिता, पापा बहुत बिगड़ेंगे, मैं चलूँगी ही भाई। ना हो तो तू ही कल आना, वहीं तेरे लिए तेरा ब्रंच तैयार रखूँगी। ड्राइवर से कहूँगी तुझे स्कूल छोड़ाएगा। अमिता उसे कार तक छोड़ गई और घर लौट जाने का स्मरण आते ही अहिल्या का चित्त खिन्न हो गया। कार से उतरकर वो कर्नल के कमरे की ही ओर मुड़ गई। एक मेज पर कर्नल का दाढ़ी बनाने का सामान बिखरा था। ब्रश पर लगी ताजी झाग देखकर लग रहा था कर्नल अभी अभी उठकर गया है। बाप रे दीदी मनी, कहाँ रही इतनी बेला? अहिल्या चुप रही। साहब तो खूब नाराज होकर ऑफिस गए हैं, बिना पूछे ही तुम कार लेकर क्यों चली गई भला?
अहिल्या बिना कुछ उत्तर दिए ही चप्पल ज़ोर ज़ोर से पटकाती अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर धम्म से लेट गई। दीदी मनी, ओ दीदी, धीमे से फुसफुसा कर नन्ही बाला उसके सिराने न जाने कब आकर खड़ी हो गई। साहब लौट आए हैं और तुम्हें बुला रहे हैं। जा कह दे मेरे सिर में दर्द है, मैं नहीं आऊँगी। नहीं नहीं दीदी मनी, लोखीटी अर्थात लक्ष्मी बहन, उठो, जाओ साहब को देखो कैसा मोटा गुस्सा आता है, फिर जानती हो ना, उठो दीदी, साहब ने सुबह से कुछ खाया भी नहीं है, खाली एक प्याला चाय पीकर ही चले गए थे। अहिल्या हड़बड़ा कर उठ बैठी। वो तो अमिता के यहाँ सार्डिन मछली, डबल रोटी, संदेश कितना कुछ खा आई है और पापा बेचारे भूखे ही चले गए। जरा सी मानसिक अशांत से कभी भी उन्हें पक्षाघात का दौरा पड़ सकता है बेटी। मल्लिका मौसी ने एक दिन उससे कहा था, तुम कहाँ चली गई मौसी? और गुरु की प्रस्तर मूर्ति के चरणों पर ध्यान मग्ना बैठी अम्मा के प्रति उसका सारा क्रोध उमड़ पड़ा। क्या अम्मा का कुछ कर्तव्य नहीं है? उसने अकेली अहिल्या पर ही सब कुछ क्यों छोड़ दिया? पैरों में उल्टी सीधी चप्पल डालकर वो कर्नल के कमरे की ओर चल दी। कर्नल मुंह में सिगार दाबे अखबार देख रहा था। दाढ़ी बनाकर चेहरे का रुग्ण रूखा भाव चला गया था। अहिल्या को देखते ही हाथ का अखबार नीचे रखकर मुस्कुरा कर बोला, कहाँ चली गई थी बेटी? पिता के अप्रत्याशित स्नेह से पगे स्वर से अहिल्या आश्वस्त होकर मोड़ा खींचकर बैठ गई। खिड़की के धानी रेशमी पर्दों से रंगीन रोशनी का ताना बाना कमरे में फैल गया था। एक हाथ से पिता के पलंगपोश की शिकनें दूर करती अहिल्या अखबारों को समेटने लगी। कहीं नहीं पापा, अमिता से मिलने गई थी। सर्जन दत्ता तो बाहर गए हुए हैं, बेचारी अकेली है आजकल। अरे तो उसे यहीं क्यों नहीं बुला लेती तुम? अकेली हो जी बहला रहेगा। मुझे तो शायद कल परसों तक मलाया जाना पड़ेगा, तुम यहाँ अकेले कैसी रहोगी? पिता पुत्री के बीच पहाड़ यात्रा ने जो आकस्मिक मनमुटाव का घेरा खींच दिया था, वो स्वयं ही एकाएक हट गया। क्यों, मलाया तो आप पिछले महीने ही गए थे पापा? इधर फिर जाना है, देख तो रही हो देश की स्थिति, क्या बड़ी सुविधा की है। आज की खबर सुनी नहीं? चीनियों का उत्पात सहज ही में शांत नहीं होगा। अहिल्या के हाथ के अखबार कांप गए। उसे किसकी चिंता ने विचलित कर दिया, वो स्वयं ही नहीं समझ पाई। बहुत बुरे दिन आ रहे हैं अहिल्या, अपने को हर आपातकालीन संभावना के लिए तैयार रखना होगा। कर्नल ने पाइप का एक लंबा कश खींचा। पिता पुत्री की मंत्रणा के बीच सहसा पर्दा खोलकर गौरमोहन बरुआ खड़े हो गए। अरे काका बाबू, आप कहाँ से आ गए? पापा तो कह रहे थे आप तेजपुर चले गए हैं। अपने स्थूल शरीर को आराम कुर्सी पर धम से रखकर हाफते हाफते गौरमोहन बरुआ रेशमी रुमाल से पसीना पोंछने लगे। बताता हूँ बेटी, अभी बताता हूँ, पहले थकान तो मिटाने दे। बाप रे, तुम्हारी नंदी की सीढ़ियाँ हैं या चीन की दीवार? काका बाबू, मैं शरबत लेकर आती हूँ, थोड़ा पीकर ठंडाइए तब बातें करिएगा।
अरे नहीं, शरबत वरबत नहीं पीऊंगा। बेटी तू बैठ, इतने दिनों बाद लक्ष्मी बिटिया मिली है, आंखें ठंडी करूं। आहा। अहिल्या का हाथ खींचकर गौरमोहन बाबू ने पास ही बिठा लिया और बड़े स्नेह से उसके माथे पर हाथ फेरने लगे। क्यों पांडे, आज की खबर सुनी कुछ? इसी से तो तेजपुर नहीं गया। क्या होगा कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एक तो जमींदारी वैसे ही चौपट कर दी सरकार ने, अब रही सही कसर चीनी ससुर पूरी करेगा। इसी से तो रात भर सो नहीं पाया। सुना हमारी जमीन पर बैरक बन गए हैं। गौर मोहन बरुआ असम के गणमान्य जमींदारों में से थे। लाट साहब तो उनके यहाँ शिकार का कैंप लगा महीनों पड़े रहते थे। उस पर गौरमोहन बरुआ अन्य जमींदारों की भांति अय्याश भी नहीं थे। पढ़े लिखे गुणी जमींदार बरुआ बाबू का पूरे असम में विशेष दबदबा था। तुम्हारा क्या ख्याल है, यह चीनी कुछ और उत्पात मचाएगा? जिस तरह से हमारी फौज को रौंदता जंगली हाथी की तरह बढ़ा आ रहा है, उससे तो यही लग रहा है। अहिल्या फिर चौकन्नी हो गई। राजू भी तो नेफा में है। हम्म तो हुआ है तो हुआ करे, उसका क्या, उस दम्भी युवक को थोड़ा सबक भी मिलेगा। छी छी, कितनी नीच है वो। पिता और गौरमोहन की बातों का रुख उनके मलाया के कारोबार की ओर मुड़ गया तो वह उठकर अपने कमरे में चली गई। कितना काम पड़ा था, धोबी को बुलवाकर कितने सारे कपड़े देने थे। पापा के सूटों का अंबार लगाकर नन्ही बाला उसके बिस्तर पर पटक गई थी, उन्हें धूप दिखानी थी। गोल कमरे की छत पर की टंकी न जाने कहाँ से चूने लगी थी। कीमती कालीन पर पानी के धब्बे पड़ गए थे, उन्हें छुटाना था। उस पर पापा ने एक खबर सुना दी। एक एक कर काम निपटाते निपटाते दिन ही डूब गया। नन्ही बाला ने चाय मेज पर लगाई। साहब तो बाहर चले गए दीदी, आपसे कह गए हैं खाना खा लीजिएगा, उन्हें लौटने में अबेर होगी। चाय पीकर अहिल्या ने अपनी पहाड़ यात्रा का बक्सा खोला। गुड़ी मुड़ी करी साड़ियाँ, पार्सल से बनाए ब्लाउज और अधभीगे तौलिए निकाल निकाल कर वो जमीन पर डालने लगी। छी, कितना कबाड़ जमा हो गया था। कुछ दिन और पहाड़ रहना पड़ता तो आफत हो जाती। कपड़ों के बीच छट से छिटक कर वही जासूसी किताब नीचे गिर पड़ी जिसे राजू पढ़ता रहा था और जिसके बीच रैक्सी का बनाया स्केच निकला था। चीज़ें फैली की फैली रह गईं। क्या सोचा होगा राजू ने जब वो गहन वन कंदरा में कांटों से छिदी हथेलियों की पीड़ा से बेचैन जानलेवा चट्टान पर खड़ी थरथर कांप रही थी। कैसे वो वियड़ वन को चीरता खड़ा हो गया था। कैसी बच्चे की सी मीठी हंसी थी और झकझक करते कैसे मोती से सफ़ेद दांत, प्रशस्त ललाट पर भीगे बालों का गुच्छा अंगूर के गुच्छे की तरह कैसे झूल रहा था। एक बार अंधकारपूर्ण सकरे मार्ग से जब वो उसे टहनी का सिरा थमाए किसी अंधी अपाहिज की भांति खींचे ले जा रहा था तो वो एकदम ही निकट जाकर उससे टकरा पड़ी थी। आज भी उस क्षणिक स्पर्श की माया उसे भुलाए नहीं भूल रही थी।
एक बार उसे अपने पिता के वैभव का साम्राज्य दिखाने को वो मनी मन ललक उठी। क्या तब भी उस दम्भी युवक का चित्त नहीं डोलेगा? उठो तो दीदी मनी, मैं कपड़े लगा देती हूँ, तुम आराम करो। किस किस साड़ी में स्त्री होगी, किसे ड्राई क्लीन करने को देना होगा, बस यही बता देना। ननी बाला ने आकर उस कपड़ों की फैली हाट सी समेट ली। थक कर अहिल्या पलंग पर लेटी ही थी कि कर्नल हड़बड़ाकर स्वयं ही आ गया। बेटी, चीनियों ने हमला कर ही दिया, अभी भी खबर आ रही है, चलो जल्दी। शेष अगले भाग में।